करें इस चैनल को और इस घंटे को दबा दें कि आने वाला वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
हेलो गाइस तो आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं, मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं एक आयुर्वेदिक तेल है, kesh king oil आयुर्वेदिक तेल जो जड़ी बूटी से इस तेल को तैयार किया गया है। तो इस तेल के बारे में आज इस वीडियो में जानेंगे कि इस तेल का क्या क्या फ़ायदे हैं और क्या क्या बेनिफिट है और इसे किस प्रकार इस्तेमाल करवाई जाती है, इसका क्या तरीका है इसको बालों में लगाने के लिए इसको उपयोग करवाई जाती है। जो बालों में जुड़ी बालों के हर प्रकार की समस्या जैसे बालों का झड़ना, टूटना, गांजपन, बालों का समय सफ़ेद होना, तो आप इस तेल को किस प्रकार लगा सकते हैं अपने बालों में, तो इस वीडियो में पूरे विस्तार से जानने वाले हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर हमारा वीडियो आप लोग आज पहली बार देख रहे हैं तो हमारा इस वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को करते हैं बस। तो आइए अब जानते हैं हम कि इस तेल में kesh king आयुर्वेदिक ऑयल में कौन कौन सा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी को सामग्री को मिलाई गई है। तो इसमें देख रहे हैं आपका बहुत से आयुर्वेदिक जड़ी बूटी को डाली गई है। पहला जो इसमें डाला गया आपका गेखौरू डाला गया, करंज डाला गया, आपका आंवला डाला गया है, ब्राह्मी डाला गया है, गुंगराई डाला गया है, जाठ मच्छी डाला गया, आपका नगेसर डाला गया है, मुलेठी डाला गया, नीम डाला गया, तुलसी डाला गया है, मेथी डाला गया आदि आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को मिलाकर इस तेल को तैयार किया जाता है, जो बना बनाए भी किसी भी मेडिकल स्टोर या जनरल स्टोर में ये तेल बहुत आसानी से मिल जाता है। वहाँ से लेके आप इस तेल को उपयोग में ला सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं हम इस तेल के फ़ायदे के बारे में पूरे विस्तार से। तो आप लोग हमारा इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और इस तेल को हम पूरे डिटेल के साथ इस वीडियो में बात करेंगे kesh king आयुर्वेदिक ऑयल के बारे में। तो ये जो ऑयल है हमारे बालों के लिए इस्तेमाल करवाई जाती है, जैसे हमारे बालों में डेंड्रफ, बाल का झड़ना, बाल असमय सफ़ेद होना, टूटना, आपका गांजपन की शिकायत में इस तेल को यूज करवाई जाती है। इस तेल का यूज़ करने से बालों हमारा मजबूत होता है, बालों को जड़ों को मजबूत करती है, नया बाल उगाने में मदद करती है। अगर इस तेल को हम लगातार इस्तेमाल करते हैं तो बालों को मजबूती प्रदान करती है और काले बनाता है, बालों को काले, घने और मजबूत बनाता है। तो इस तेल को आप एक बार इस्तेमाल कर कर ज़रूर देखें। और विशेषकर जो kesh किंग तेल है दोस्तों, उसमें बहुत सा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी को मिलाई गई है। जो भी जड़ी बूटी डाली गई है सभी ही फ़ायदेमंद जड़ी बूटी है, जो बालों के लिए काफ़ी असरदार दवा है। अगर व्यक्ति, कोई व्यक्ति अगर नियमित रूप से केश किंग तेल का उपयोग करे तो उसको बाल झड़ना लंबे, घने और मजबूत हो ही जाता है और बाल झड़ना भी बंद हो जाएगा। अक्सर देखा जाता है कि कुछ महिलाओं का बाल कमज़ोर हो जाते हैं और टूटने लगते हैं। ऐसी स्थिति में उन महिलाओं को नियमित रूप से केश किंग का तेल का उपयोग करना चाहिए। केश किंग तेल एक आयुर्वेदिक तेल है, इसका ना कोई साइड इफेक्ट होता है, ना कोई नुकसान होता है। फिर भी इस तेल को प्रयोग करने से पहले आप अपने डॉक्टर और वैद्य के ही सलाह के अनुसार आप इस तेल को इस्तेमाल करना चाहिए। अपनी मर्जी से इस तेल का उपयोग नहीं करना चाहिए। तो चलिए अब जानते हैं हम केश तेल का इस्तेमाल करने के तरीके के बारे में। आप लोग इस तेल को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका बेहद आसान तरीके हैं। तो सबसे पहले अपने बालों को अच्छी तरह से शैम्पू लगाकर साफ़ कर लें और सुखा लें। जब बाल अच्छी तरह से सूख जाए तब अपनी अंगुलियों पर हल्का सा केश किंग तेल लगाएं और धीरे-धीरे अपने बालों पर अच्छी तरह से जड़ों तक मालिश करें। यदि आवश्यकता पड़ने पर थोड़ा और तेल लें और धीरे-धीरे संपूर्ण सिर की मसाज करें। कम से कम दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से अपने बालों में अच्छी तरह से मालिश करें, तेल को जड़ों तक पहुंचाएं। तो इस तरह से इस तेल को कम से कम आप लोग दो से तीन महीना तक इस्तेमाल करें। इस तेल को लगाने से आपको बालों की समस्या से छुटकारा मिल सकता है। तो ये वीडियो अब हमारा लास्ट होता है। अगर ये वीडियो आप लोगों के पसंद आए हो तो हमारा इस वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। आप बालों में ये तेल लगाने के बाद हाथों को अच्छी तरह से साबुन से धो लेना चाहिए और इस तेल को बच्चे के पहुंच से दूर रखना चाहिए। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।